Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, एनएचएम मध्य प्रदेश के अंतर्गत जो सीएचओ की वैकेंसी पब्लिश हुई हैं, जिनमें वैकेंसी प्राप्त करने का, नियुक्ति प्राप्त करने के दो तरीके हैं, इन पे चर्चा करेंगे और इनका पूरा डिटेल्स देखेंगे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो कर दीजिए लाइक। आइए देखते हैं डिटेल्स। तो इस रूल बुक में सबसे पहले दिया है कि सर्टिफिकेट इन कम्युनिटी हेल्थ में प्रवेश, प्रशिक्षण, उसके बाद कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पद की नियुक्ति के लिए इसमें बताया गया है और इसमें क्या-क्या आवश्यक चीज़ें हैं वो हम इसमें देखेंगे। ये रूल बुक 2023-24 के लिए ही मान्य होगी। शैक्षणिक योग्यता इसमें चाहा गया है certificate in community community health में प्रवेश हेतु BSc nursing, post basic BSc nursing या जीएनएम उत्तीर्ण उम्मीदवार जिनके पास वैध पंजीयन हो आवेदन कर सकते हैं, और जिन्होंने बीएमएस किया हो और इंटर्नशिप पूर्ण हो चुकी हो, वैध पंजीयन हो, वो कर सकते हैं। एक नौ दो हज़ार तेईस तक जो अभ्यर्थी उल्लिखित पाठ्यक्रम में उत्तीर्ण नहीं है, अध्ययनरत हैं, वे आवेदन हेतु पात्र नहीं हैं। तो दोस्तों, आप इसको अच्छे से देख लें, क्योंकि इसी में सबसे ज़्यादा मैसेज आने वाले हैं कि हम अभी हमारा ये चल रहा है, लास्ट सेम है, ऐसा है वैसा है, हम एलिजिबल हैं कि नहीं, तो ध्यान रखें इस चीज़ को। <clears throat> आयु सीमा की बात करें तो 21 से 40 वर्ष की एज एक नौ दो हज़ार तेईस की स्थिति में होगी, और जो शासन द्वारा निर्धारित प्रक्रिया है एज रिलैक्सेशन की, उसमें एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। मध्य प्रदेश के जो मूल निवासी हैं वही आवेदन कर सकते हैं, अदर स्टेट के नहीं। ऑनलाइन एप्लीकेशन लिंक 20/10/2023 से 16/11/2023 तक उपलब्ध रहेगी। इसके बाद दोस्तों, आवेदन भरने के बाद जब आप सफलतापूर्वक उत्तीर्ण कर लेंगे तो ऑनलाइन चॉइस फिलिंग और प्रवेश परीक्षा में मेरिट रैंक के आधार पर आपको सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में जो उप स्वास्थ्य केंद्र हैं वहाँ पे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के रूप में कार्य करने हेतु नियुक्त किया जाएगा। तो आप ये समझ लें कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में निवास कर सकते हैं ऐसे कैंडिडेट ही आवेदन करें, क्योंकि ये जो संस्थाएं हैं शहरी क्षेत्रों में नहीं हैं। इसमें कुछ नियम दिया हुआ है, ये आप देख लें। प्रोग्राम स्टडी सेंटर, ये नियम उन उम्मीदवारों पर लागू होंगे जो अप्रैल सितंबर 2022 सत्र में मध्य प्रदेश के certificate course in community health के विभिन्न प्रोग्राम स्टडी सेंटर में प्रवेश लेना चाहते हैं। तो ये आप यहाँ पे सारी चीज़ें देख लीजिए। यदि आप राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन में संविदा आधार पर कार्यरत उम्मीदवारों का चयन होने पर प्रशिक्षण हेतु प्रवेश लेने से पूर्व उन्हें अपने वर्तमान पद से त्यागपत्र देना होगा एवं इसका प्रमाण प्रवेश लेते समय देना होगा, क्योंकि जब यदि आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो वो जॉब छूट जाएगी और आप यहाँ पे सीएचओ के रूप में काम करना शुरू करेंगे। तो जो सीसीएच के अंतर्गत जो वैकेंसी हैं उनमें टोटल है 480 और इसमें 33% रिजर्वेशन फीमेल कैटेगरी के लिए रहेगा। यहाँ पे आप देखें टेस्ट से तात्पर्य, ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। अन्य अर्हता में क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप देखें मध्य प्रदेश उपचर्या परिषद अथवा भारतीय उपचर्या परिषद के अंतर्गत मान्यता प्राप्त संस्थान से BSc nursing, post basic nursing या जीएनएम नर्स जीएनएम उत्तीर्ण उम्मीदवार जो 1/9/2023 की स्थिति में मध्य प्रदेश अन्य राज्य की नर्सेज रजिस्ट्रेशन काउंसिल में पंजीकृत हों, बीएमएस की कंडीशन में उनका इंटर्नशिप पूरा हो और पंजीयन प्रमाण पत्र हो, अन्यथा आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। आयु सीमा ऊपर भी देख चुके हैं, आयु सीमा की गणना 10वीं की अंकसूची के बेस पर होगी। हाँ, यहाँ पे देखें, यदि आपने डिस्टेंस लर्निंग से BSc nursing, GNM, post basic BSc nursing, BMS किया है तो वो मान्य नहीं होगा, ये ध्यान रखें आप लोग। मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत सेवारत नियमित स्टाफ नर्सेस उम्मीदवार इस प्रवेश परीक्षा के लिए पात्र नहीं हैं, मतलब सीएचओ नहीं बन सकते, वो सीधा सा है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं, आप देख सकते हैं। एमपी ऑनलाइन के माध्यम से फॉर्म भरा जाएगा, लिंक उपलब्ध है, फॉर्म भर सकते हैं आप। अब इसके बाद आप देखिए यहाँ पर कि प्रशिक्षण केंद्र कहाँ कहाँ हैं, तो आप चुन सकते हैं उज्जैन, जबलपुर, ग्वालियर, सिवनी, जबलपुर, इंदौर, जेपी अस्पताल, भोपाल और भोपाल, ये उपलब्ध स्थान हैं। और लास्ट में घोषणा पत्र दिया हुआ है। इसी में आगे नियम पुस्तिका सीएचओ की है विदाउट सीसीएच वाली, तो इसमें BSc nursing integrated, post basic BSc nursing, और यहाँ पे जो उल्लेखित पाठ्यक्रम में उत्तीर्ण नहीं है, अध्ययनरत हैं, वे इसके लिए पात्र नहीं होगी। सामान्यतः एज एक से चालीस, इक्कीस से चालीस, पाँच वर्ष की छूट, मूल निवासी मध्य प्रदेश का होना अनिवार्य। बीस दस से सोलह ग्यारह तक लिंक उपलब्ध रहेगी। लास्ट डेट रहेगी इसकी सोलह ग्यारह दो हज़ार तेईस। इसमें भी सब वही चीज़ें हैं। इसमें टोटल जो रिक्त पद हैं पाँच सौ, direct C H O without C C H. तो ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं। और यहाँ पे भी वही है कि यदि आपने BSc nursing, post basic BSc nursing, GNM या बीएमएस, इग्नू, भोज अथवा डिस्टेंस लर्निंग से किया है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। यदि आप रेगुलर कैंडिडेट के रूप में किए हैं तभी आप एलिजिबल होंगे। एमपी ऑनलाइन की साइट से आपको भरना होगा, अन्य किसी से मान्य नहीं होगा। ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं। चयन के पश्चात आपको एक बॉन्ड भरना पड़ेगा, तीन लाख का बंध पत्र, यहाँ पे देख लें। तो दोस्तों आप अपनी एलिजिबिलिटी के आधार पर सी एच ओ का भर सकते हैं। आप इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल acharyam से अथवा इसकी जो साइट है वहाँ से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।